नमस्कार, एक बार आप सभी का फिर से स्वागत है आपके ही चैनल Wasty Besty पर। और देखिए आज हो गया हमारा ट्वेंटियथ जून, बीस जून हो चुका है और मानसून ने अपनी दस्तक देनी शुरू कर दी है। तो इस मानसून के आने के बाद हमारे गार्डन में हमारे पेड़ पौधे पूरी तरह से एंजॉय करते रहें, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी होता है कि छोटी-छोटी चीज़ों को हम लोग ध्यान में रखें, क्योंकि कई बार छोटी-छोटी चीज़ों को अगर हमने इग्नोर किया ना तो बारिश का मौसम हमारे पेड़ पौधों के साथ साथ हमारा मज़ा भी किरकिरा कर सकता है, क्योंकि हमेशा आपको टेंशन लगी रहेगी कि कभी ये प्रॉब्लम कभी वो प्रॉब्लम। हम कुछ पेड़ पौधे प्रेमियों के लिए ये बारिश का मौसम बहुत सुहावना होता है, पर उसी सुहावनेपन में ना कुछ ना कुछ दखल अंदाजी हो जाती है अगर आपने छोटी-छोटी चीज़ों को नज़रअंदाज किया। पिछले साल दो वीडियोज मैंने शेयर किए हुए थे कि कैसे छोटी-छोटी बातों को ध्यान रख के हम लोग बारिश को पूरी तरह से एंजॉय कर सकते हैं। अभी फिर से वक्त है उन चीज़ों को आपको रिमाइंड कराने के कि कहीं आप भूल तो नहीं गए। देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ये जो हमने गर्मियों में मल्चिंग करी थी ना अपने पौधों में, सबसे पहले अभी वक्त आ गया इस मल्च को हटाने का। आपने जिस भी मटेरियल से मल्चिंग करी हो ना, तो अभी सबसे पहले आप एक काम करिए, सारी की सारी मल्चिंग आप निकाल दीजिए। पत्तों से करी हो, घास फूस से करी हो, जिससे भी करी होगी ना, तो ये सारा मटेरियल आपका अधकचरा हो चुका होगा, यानी कि आधा सड़ गल चुका होगा और आधा आपका साबुत पड़ा होगा। तो सारा का सारा हमें निकालना होगा, क्योंकि ये जब इसी तरह से पड़ा रहेगा तो बारिश के टाइम पे बहुत सारा पानी ऑब्जॉर्ब करेगा, जिससे कि आपके पौधे सड़ सकते हैं और साथ ही साथ सड़न की वजह से इसमें अधकचरे मटेरियल में फंगस भी लगने की संभावना रहती है, जिस वजह से आपका पौधा ख़राब हो सकता है। तो सारा का सारा आप ये मटेरियल आप निकाल के रख दीजिए। अभी इस मौसम में इसकी कोई ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि आ, हमारे पौधों से बहुत जल्दी पानी इवेपोरेट भी नहीं होता है, तो पौधों में बहुत ज़्यादा टाइम तक लगातार नमी बनी रहेगी, पौधों को सांस लेने का मौका नहीं मिलेगा, तो पौधे निश्चित रूप से आपके ख़राब हो जाएंगे। देखिए सारी मल्चिंग मैं निकाल रही हूँ, इसी तरह से आप भी अपनी सारी की सारी मल्चिंग निकाल लेंगे। अब देखिए जब गमलों में हमारा ये मल्चिंग मटेरियल पड़ा होता है ना, तो नीचे की मिट्टी काफ़ी हद तक टाइट भी हो जाती है। तो अभी हम क्या करेंगे, खुरपी या जो भी आप लोग इसको बोलते हैं, तो इससे हम लोग किनारे किनारे से इसकी हल्की गुड़ाई करेंगे, क्योंकि मल्चिंग जब हटाएंगे ना, तो जब आप मिट्टी को टच करेंगे तो आपको भी फील होगा कि मिट्टी काफ़ी नीचे टाइट हो चुकी है। तो इसमें थोड़ा सा हमारा एयर सर्कुलेशन बना रहे, थोड़ा सा इस मिट्टी को हवा मिलती रहे अच्छे से, इसके लिए गुड़ाई करना बहुत ज़रूरी है। अब अगर आपके पौधों को ज़रूरत है तो आप एक एक दो दो मुट्ठी इसमें कोई भी अपना किचन वेस्ट कंपोस्ट या जो भी आप यूज करते हैं वो आप इस इसमें डाल दें। देखिए दो दो इंच के करीब मैंने मल्चिंग करी थी, तो गमले भी काफ़ी हद तक खाली दिख रहे हैं। अगर आपको लगता है कि इसकी जड़ें दिख रही हैं, पौधे की रूट्स अलग से दिख रही हैं, तो आप इसमें थोड़ी थोड़ी सी मिट्टी भी डाल सकते हैं।
क्योंकि जब कई बार बारिश का पानी गिरेगा तो वैसे ही आपकी रूट्स ज़्यादा खुलने का डर रहेगा, तो आप ज़रूरत पड़े तो इसमें दो चार छः मुट्ठी जितनी भी ज़रूरत हो मिट्टी से ऊपर से कवर कर दें। और देखिए अब ये जो मटेरियल हमने निकाला है ना, तो इस मटेरियल को फेंकने की गलती बिल्कुल ना करें, क्योंकि आधा कचरा तो ये गल चुका है, आधा काम इसका ऑलरेडी हो गया है। अब इससे खाद बनने में बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। आप बस इसमें थोड़ी सी मिट्टी मिला दीजिए और थोड़ा सा पानी का छिड़काव ज़रूर करिए, क्योंकि सारे पत्ते या जो भी है, लकड़ी वगैरह जो भी है तो काफ़ी सूखा है, तो पानी का छिड़काव करें और किसी बोरी या किसी पैकेट में भर के डाल दें। जब तक आपका मानसून सीजन ख़त्म होगा तब तक आपकी खाद भी बन के तैयार हो जाएगी। चलिए अब चलते हैं कुछ और ज़रूरी काम की तरफ। सबसे पहले तो आप अपने गमलों में ड्रेनेज होल ज़रूर चेक करें, क्योंकि ड्रेनेज होल अगर आपका प्रॉपर नहीं खुला होगा तो बरसात में आपको सबसे बड़ी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। लगातार पानी भरेगा, उससे गमले से आपका पानी निकल नहीं पाएगा, तो उस केस में आपका पौधा पता नहीं कैसे बचेगा, भगवान जाने। तो सबसे पहले तो आप मल्च निकालें, अपने गमलों के ड्रेनेज होल चेक करें और ये देखें कि ऊपर जहाँ पर आपके गमले रखें तो सीधा आपके छज्जे का पानी सीधी धार गमलों में न गिरे, मिट्टी कटेगी, जड़ें खुलेंगी और पौधे के मरने की संभावना कहीं ना कहीं बढ़ जाएगी। अब अगर किसी वजह से आपके गमले में पानी भर भी गया है तो जैसे ही बारिश रोके आप उसको टिल्ट करके उसका पानी तुरंत निकाल दें। बहुत सारे ऐसे हमारे पास छोटे-छोटे से पॉट्स होते हैं जिनमें हमारे ड्रेनेज होल नहीं होते, तो अगर आपके पास भी इस तरह का है तो ध्यान रखें कि आपको तुरंत का तुरंत उससे पानी निकाल देना है। कुछ आपके पास सकलेंट्स होंगे, कुछ कैक्टस होंगे, तो उनको आप लगातार बारिश में ना पड़े रहने दें, क्योंकि ये पौधे बहुत कम पानी मांगते हैं। तो बस यही कुछ छोटी-मोटी बातें होती हैं जिनको अगर आप ध्यान में रखेंगे तो आप भी कभी निराश नहीं होंगे, क्योंकि अगर आप कोई भी गार्डनिंग की किसी भी तरह से शुरुआत करना चाहते हैं तो इससे बेहतरीन मौसम नहीं हो सकता है और इस मौसम को खुशगवार बना सकते हैं आप अपनी छोटी-छोटी चीज़ों को ध्यान में रख के। इस तरह से आपका गार्डन भी हमेशा एंजॉय करता रहेगा और आप भी बारिश के मौसम में अपने गार्डन को एंजॉय करते रहेंगे, कोई भी परेशानी नहीं होगी। जल्दी मिलूँगी अगले वीडियो में। और हाँ, अगर डिटेल में कुछ देखना चाहते हैं तो पिछले साल के दोनों वीडियोज के लिंक मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उनके थ्रू जाइए। और अगर आपको लगता है कि आपकी छोटी-छोटी बातों का समाधान मिला है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं विद ऑल बटन, क्योंकि तभी नोटिफिकेशन आपको जाएगा जो कि प्रॉब्लम बार-बार आ रही है। जल्दी मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए आई होप कि आपका गार्डन हमेशा हरा भरा महकता चहकता रहे। Thank you.